पहली सुर्खी आई कश्मीर घाटी से, जहाँ आज फिर एक भाजपा नेता की हत्या कर दी गई। आतंकवादियों ने कुलगाम जिले की होमशाली बाग विधानसभा में भाजपा इकाई के अध्यक्ष जावेद अहमद दार को ब्रजूल इलाके में गोली मार दी। दार को उनके घर के बाहर गोली मारी गई। कश्मीर में अनुच्छेद 370 के निष्प्रभावी किए जाने के बाद से लगातार भारतीय जनता पार्टी के नेताओं और कार्यकर्ताओं को आतंकवादी निशाना बना रहे हैं। ज्यादातर मामलों में अज्ञात हमलावर आकर पार्टी कार्यालय या घर के बाहर इस तरह की वारदातों को अंजाम देते हैं। आज वाले मामले में सुरक्षा एजेंसियों ने इलाके को घेर लिया है और संदिग्धों की तलाश जारी है। अब दूसरी सुर्खी की तरफ बढ़ते हैं। सुप्रीम कोर्ट में आज फिर पेगासस मामले पर सुनवाई हुई। भारत के मुख्य न्यायाधीश जस्टिस एन वी रमन्ना और इसके अलावा जस्टिस सूर्यकांत और जस्टिस अनिरुद्ध बोस, इनकी ट्रिपल बेंच ने मामले को सुना। केंद्र की तरफ से पेश हुए सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता। वो बोले कि अदालत को ये नहीं बताया जा सकता कि पेगासस का इस्तेमाल किया गया है या नहीं, क्योंकि आतंकवादी इसका फायदा उठाकर अपनी कम्युनिकेशन सेटिंग बदल लेंगे। ये राष्ट्रीय सुरक्षा का मसला है, इसलिए पब्लिक डिबेट का हिस्सा नहीं हो सकता। सरकार प्रस्तावित टेक्निकल कमेटी के सामने सारी जानकारियां रखने को तैयार है। इस कमेटी में शामिल लोग निष्पक्ष होंगे और अपनी रिपोर्ट कोर्ट को सौंप देंगे। हम अदालत की कार्रवाई के बारे में आपको और जानकारियां देंगे, लेकिन पहले रुककर सरकार के जवाब की चर्चा करते हैं। सरकार ने एक सीधे से सवाल के जवाब को इतना घुमाया कि मुद्दा बदल गया। पेगासस खुलासे और उसके बवाल का संबंध ऐसी जासूसी से नहीं था जिसे जायज ठहराया जा सकता है। मिसाल के लिए आतंकरोधी कार्रवाई और सामरिक दृष्टि से दूसरे देशों में की जाने वाली जासूसी। भारत में the wire समेत पेगासस प्रोजेक्ट में शामिल तमा, तमाम समाचार संस्थानों ने पहले दिन ही साफ कर दिया था कि इस तरह की जानकारी को सार्वजनिक नहीं किया जाएगा। पेगासस खुलासे के बाद हमारे सामने असल मुद्दा यह था कि एक ऐसी तकनीक जिसका इस्तेमाल सिर्फ अभूतपूर्व स्थितियों में आतंकवादियों के खिलाफ होना चाहिए, क्या उसके निशाने पर पत्रकार, जज, विपक्षी नेता, सत्ता पक्ष के नेता और सेना के अधिकारी भी थे? सरकार को इन लोगों की जासूसी की क्या जरूरत महसूस हुई? ये किसी ने नहीं कहा था कि आतंकवादियों के खिलाफ पेगासस जैसी तकनीक का इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। और रही बात आतंकवादियों के सेटिंग बदलने की, तो सॉलिसिटर जनरल साहब ने शायद अखबार नहीं पढ़े। फ्रांस में सरकारी जांच एजेंसियों को पेगासस के इस्तेमाल के सबूत मिल गए हैं। ये सोचने वाली बात है कि वो कौन से आतंकवादी और उनके सरगना होंगे जो इस जानकारी के बाद भी पुरानी सेटिंग पर ही बात कर रहे होंगे। ये राष्ट्रीय सुरक्षा का मसला नहीं है, ये मसला है राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए इस्तेमाल होने वाली तकनीक के गलत इस्तेमाल का, और इसीलिए ये पब्लिक डिबेट का मुद्दा है। सरकार कह रही है वो कमेटी बनाएगी और ये भी कह रही है कि कमेटी निष्पक्ष होगी। ये कौन सी दुनिया में संभव है, सरकार को बताना चाहिए। अब लौटते हैं आज की सुनवाई पर। 16 अगस्त को सरकार ने अदालत में हलफनामा दाखिल किया। इसमें इस सवाल का जवाब नहीं था कि सरकार ने पेगासस का इस्तेमाल किया या नहीं। कल की सुनवाई के बाद अदालत ने नरेंद्र मोदी सरकार से पूछा था कि क्या वो एक और हलफनामा दाखिल करना चाहेंगे, और इसके बाद आज की तारीख तक के लिए मामले को मुलतवी कर दिया गया था।
सरकार ने आज अदालत को बताया कि 16 अगस्त वाले हलफनामे में सारी जानकारियां हैं, दूसरे हलफनामे की जरूरत नहीं है। आज की सुनवाई के बाद अदालत, अदालत ने केंद्र सरकार को इस मामले में नोटिस जारी किया है और 10 दिन के भीतर याचिकाओं में अपने पर लगे आरोपों का जवाब अदालत में दाखिल करने को कहा है। चलते चलते आपको इसी मामले से जुड़ी एक दिलचस्प बात और बता दें। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के प्रचारक और भाजपा के संगठन मंत्री रहे के एन गोविंदाचार्य ने कहा है कि पेगासस का इस्तेमाल आम लोगों के जीवन और स्वतंत्रता पर आज तक हुआ सबसे बड़ा हमला दिख रहा है। उन्होंने इसे साइबर टेररिज्म का प्रकार बताया। गोविंदाचार्य ने यह भी मांग की कि 2019 में पेगासस मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट में लगाई गई उनकी याचिका पर फिर सुनवाई हो। 2019 में खबर आई थी कि पेगासस का इस्तेमाल आम लोगों के व्हाट्सएप अकाउंट हैक करने के लिए हो रहा है और इसी संबंध में गोविंदाचार्य की याचिका दाखिल हुई थी, जो अदालत ने खारिज कर दी थी। अगली सुर्खी, इसका ताल्लुक क्रिकेट से है। कहते हुए लग रहा है जैसे पुराने ढर्रे पर लौट रहे हों कि ओलंपिक गया, अब फिर से क्रिकेट। खबर पर लौटते हैं। लंदन में एक मैदान है Lords, क्रिकेट का मक्का कहा जाता है और जाहिर सी बात है कि जब खेल का मक्का है तो यहाँ के ऑनर बोर्ड पर नाम लिखवाना हर क्रिकेटर का सपना होगा। कुछ ही खिलाड़ी होते हैं जिन्हें ये सम्मान मिल पाता है, क्योंकि इसके लिए आपको या तो सेंचुरी मारनी होती है या फिर पारी में पांच विकेट निकालने होते हैं। लेकिन कुछ क्रिकेटर ऐसे भी हैं जिनका नाम इस बोर्ड पर आए बिना भी चमक जाता है और ऐसे ही दस लड़ाकों ने बीती रात Lords में अपना नाम चमका लिया। पांच मैचों की सीरीज के दूसरे टेस्ट में भारत ने England को एक सौ इक्यावन रन मात्र से हरा दिया। पहली पारी में तीन सौ चौंसठ रन बनाकर टीम 27 रन से पिछड़ गई। फिर दूसरी पारी में भारतीय बल्लेबाज ज्यादा नहीं चलते दिख रहे थे। टीम ने सिर्फ एक सौ चौरानवे के टोटल पर लगभग पूरी बैटिंग गंवा दी थी। रोहित, राहुल, पुजारा, कोहली, रहाणे, ऋषभ और जडेजा वापस जा चुके थे। बचे थे नंबर आठ, नौ और दस और ग्यारह। नंबर आठ पर आए ईशांत ने सोलह रन की महत्वपूर्ण पारी खेली, लेकिन इसके बाद जो हुआ वो ऐतिहासिक था। मोहम्मद शमी और जसप्रीत बुमराह टीम इंडिया के लिए अक्सर नई गेंद शेयर करने वाले दिग्गज, एक बार फिर से इन्होंने पार्टनरशिप की, लेकिन अब की दफा मामला गेंद का नहीं बल्ले का था। यानी ये साझेदारी पुरानी साझेदारियों से अलग थी। इस जोड़ी ने यह निश्चित किया कि निराशा में टीवी बंद करने वाले जब दोबारा मैच की खबर लें तो उन्हें पता चले कि शमी और बुमराह बल्ले से भी मैच बचा सकते हैं। इसमें मैं भी शामिल हूं। दफ्तर में दाखिल हुआ शाम को और इन दोनों को खेलते देखकर निकला, अरे अभी तक इंडिया खेल रही है। नवे विकेट के लिए हुई इनकी नवासी रन की पार्टनरशिप और फिर भारत हार और ड्रॉ नहीं जीत के बारे में सोचने लगा। कप्तान कोहली ने England को पूरे 60 ओवर दिए बैटिंग के लिए, बना सको तो बना लो दो सौ बहत्तर रन, और शायद England कोशिश भी करता, लेकिन बुमराह और शमी फिर अड़ गए और इस दफा उनके हाथ में उनका फेवरेट हथियार था गेंद, और गेंद से कमाल करते हुए इन दोनों ने अंग्रेज ओपनर्स को खाता भी नहीं खोलने दिया। एक रन पर दोनों ओपनर वापस।
और इसके बाद England घोषित रूप से बैकसीट पर आ गया। अब जीत उनके दिमाग से दूर थी और उनको उनके तोतों का जो प्राण था वो मैच ड्रॉ कराने में अटका था। कितना मजा आ रहा है ये खबर पढ़ने में। फिर ईशांत आए, ले गए हसीब हमीद और जॉनी बेयरस्टो के विकेट सड़सठ पर चार, और इसी स्कोर पर बुमराह ने जो रूट को भी आउट कर दिया और बचे हुए पांच में से चार विकेट सिराज ने अपने नाम किए और खूब किए। England की टीम 122 रन पर सिमट गई और भारत एक सौ इक्यावन रन से जीत गया। इसे कहते हैं पैसा वसूल मैच। और इस पैसा वसूल मैच के इस रिपोर्ट के लेखक हैं हमारे सूरज दद्दा। अगर आप सूरज दद्दा को नहीं जानते हैं तो जानिए, सूरज दद्दा The Lallantop की स्पोर्ट्स टीम के मुखिया हैं, हमारे स्पोर्ट्स एडिटर हैं और ओलंपिक के दौरान जो तमाम आपको कवरेज दिख रही थी उसके जनक हैं, प्रणेता हैं। तो सूरज दद्दा को बधाई, उनके विराट कोहली को बधाई, हमारे भी विराट कोहली को बधाई, देश को बधाई। अगली सुर्खी की तरफ चलते हैं। इसका संबंध भी क्रिकेट से है, खबर ताजी है लेकिन याद ताजा कराती है चौदह साल पहले की। साल 2007, लंबे बालों वाले Indian wicket keeper Mahendra Singh Dhoni की वायरल तस्वीरें। इनमें से एक तस्वीर में उनके हाथ में शैंपेन और दूसरे हाथ में ट्रॉफी थी। भारत में क्रिकेट प्रेमियों ने तब तक टीम इंडिया को फाइनल दर फाइनल हारते हुए ही देखा था, लेकिन वही टीम दुनिया जीत चुकी थी, वो भी ऐसे टूर्नामेंट में जिसे आईसीसी ने उसी बरस शुरू किया था। ये बात अलग है कि साल 2007 के T 20 world cup के बाद हम दोबारा इस ट्रॉफी को घर नहीं ला पाए, लेकिन फिर से मौका आ गया है जब इस ट्रॉफी को मुंबई के मशहूर गेटवे ऑफ इंडिया पर दिखाया जा सकता है। साल 2016 से अब तक चला लंबा इंतजार खत्म, क्योंकि T 20 world cup वापस आ चुका है। आईसीसी ने शेड्यूल जारी कर दिया है और इसके साथ ही शुरू हो चुका है रिमाइंडर लगाने का सिलसिला। टीम इंडिया के फैंस हर मैच में अपनी टीम का सपोर्ट करने के लिए तैयार हैं, पर सब जानते हैं कि मौका मौका का जिंगल तो पाकिस्तान के खिलाफ सबसे लाउड होकर सुना जाता है। उस मैच का नशा अलग है और इस बार यह नशा 24 अक्टूबर को अपने चरम पर होगा। टीम इंडिया अपने पहले ही मैच में पाकिस्तान से भिड़ेगी और टूर्नामेंट इससे पहले ही शुरू हो जाएगा, क्योंकि यूएई और ओमान में 17 अक्टूबर से टूर्नामेंट शुरू होगा जो 14 नवंबर तक चलेगा। इस वर्ल्ड कप के शुरुआती क्वालिफिकेशन मैचों के साथ बात शुरू होगी। क्वालिफिकेशन मैचों के लिए दो ग्रुप हैं, ग्रुप ए और ग्रुप बी। ग्रुप ए में आयरलैंड, नीदरलैंड, श्रीलंका और नामीबिया की टीमें और ग्रुप बी में Oman, Papua New Guinea, Scotland और बांग्लादेश। इन दोनों ग्रुप से जो टॉप की दो दो टीमें हैं वो सुपर 12 में जाएंगी। सुपर 12 स्टेज यानी एक तरह से कहें तो असली वर्ल्ड कप की शुरुआत जो 23 अक्टूबर से होनी है और इस शुरुआत के अगले ही दिन टूर्नामेंट का सबसे हाई वोल्टेज मुकाबला जो हमने आपको बताया। दुबई में होने वाले इस मैच में भारत के सामने पाकिस्तान की टीम होगी। इन दोनों ही टीमों को सुपर 12 स्टेज के दूसरे ग्रुप में रखा गया है। इस ग्रुप में अफगानिस्तान और न्यूजीलैंड की टीम भी है। भारत अपने दूसरे मैच में 31 अक्टूबर को न्यूजीलैंड से भिड़ेगा। ये मैच भी दुबई में होना है। इसके बाद 3 नवंबर को अबू धाबी में अफगानिस्तान और इसके बाद अगले दो मैचों के लिए फिर से दुबई 5 और 8 नवंबर को, और इसमें भारत के सामने क्वालिफिकेशन के जरिए आई टीमें होंगी। ये सारे मैच भारतीय समय के अनुसार शाम साढ़े सात बजे के बाद शुरू होंगे।